कि आयोटा क्लासेज तो इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं कि रूट 7 जो है मारा वो रेशनल इर्रेशनल लंबर होगा यह प्रूफ करके मुझे दिखाना है तो यह आपको में दिखा रहा हूं इससे पहले में रूट 6 रूट 5 रूट 2 का पूरा करके दिया था वहा है लिखावा तो मैं वहाँ पर सिर्फ आपका रूमिकल्स वैल्यू चेंज होंगे बागी सब कुछ सेम है जैसे में आपको पहले कहा है कि एक कुछन को कर लिया बागी सारे के सारे सेम है तो अब रूट 7 का आपको दिखाने वाला हूं कि रूट 7 को कैसे करेंगे हम लोग अब भी क्या है कि यह सारे के सारे तो धियो आपकी यह है यह पुरूफ जो होंगे हमारे के सारे कांट乐 कांटरिशन मेशन से प्रूब रो लोग रिए करेंगे और अपनी सपैस्गी कर देले पर कि ना हम वं जाड़े तो डिखो इस क्या कर रहे है कि यह मान लेते उन vyjak says be a अगर ऐसा पॉसिबल है तो हम लोग मान लेते हैं कि रूट सेवन क्या है रिशनल लंबर यह लोगों ने मान लिया विच कैन बी एक्सप्रेज्ट आज जिसको लोग एक्सप्रेज कर सकते हैं लिख सकते हैं सब चीज सारे कॉशन में आपको ऐसे ही लिखना है चलिए तो फिर आप जाओ मेरा पहला वीडियो जाकर देखो जिसमें में अगर ओर नकिर ओ जाए है तो अडल में लोग इसा कोई 2 नंब लेगा सुक्सप्रा 9 रच्ट 5 ऐसे spre एक कि दो 22 एंट 22 एंट 23 इसके पहले हो गी तो भी निकालो गी तो वह रही आगा कि स्थी तो अपका इस्थी हमाना वन उस्थी को मन फेक्टर वर थे बात एक ही है थिक थिक थीजिए 1 इसके लेबर कुछ नहीं आ झाले चाहिए तो अब देखो तो फिर अगर रूट 7 हमारा रेशनल अब अपने माना है तो रूट 7 को अपने लिशते हैं A by B के फॉर्म में लिख दिया अब इस B को इधर भीड़ेंगे तो क्या हो जागा हमारा तो यह हो गया 7 7 B square is equal to here a square दालेंगे तो चल्डी अब आगे देखते हैं तो यह हो गया इसको में कुशन मान लेता हो कि अब इस 7 को अगर मैं इधर भेज दो तो क्यों जाएगा माना B square है ना तो divided by 7 हो जाएगा जब इस 7 इधर आएगा तो आगे दिवाइद भाइगा ठीक है चल्डी तो है अब देखो यहां पर क्या हो रहा कि आपके a square is divisible by 7 a square क्या हो ना 7 से divisible हो रहा है तो क्यों हो रहा है तो क्यों हो रहा है कि आपको आपका a square के value है वह 7 इंटु बिक स्वाइद के 7 के multiple के form में तो कोई भी नंबर अगर उसके multiple है तो रहने कि वह से divisible भी होगा यह बात हमेसे ज्यान रखना तो यह जो a square है 7 से divisible होगा है और यह theorem हम लोग ने पढ़ा था कि जब कोई number का square किसी एक prime number से divisible है तो वह number भी हमारा divisible होगा for example अगर 100 100 10 का square है तो 100 अगर हमारा 5 से divisible है तो 100 किसका square 10 का तो 10 भी आपका 5 से divisible होगा यह था है यह theorem था मैंने प्रूफ करके दिखाया था अगर आपने नहीं देखा तो आप जाओ इसके पहले मैंने प्रूफ करवा है वह theorem जोरू देखना चलिए अब तो क्या होगा हमारा जब इसको डिविजिबल है 7 से तो a is also divisible by 7 तो a भी हमार 7 से divisible हो रहा है अब हम जो क्या कर रहे है कि when a a 7 से divisible by 7 divided by 7 से divided केया रहा है कुछ न कुछ तो कोशचन तो कॉछ न करते हैं तो कुछ न कुछ तो कोशच तो कॉष्ट कोश्च तो हम लोग माल ले थे कि then मालने रहें कि क्या कि we get c as quotient तो हम लोगो क्या रहा है c जो है वो quotient आ रहा है तो a को अपनने जो a है हमारा a को divide किया 7 से जब a को 7 से divide किया तो यह c हमारा यह quotient आ गया इसी ठीक है चली तो अब क्या हो गया यहां से अब यहां से देखो तिश्रूंट तो यह स्कॉर होता है 49 तो यह हो गया 49 और स्कॉर हो गया c स्कॉर ठीक है इसको मैं equation 2 माल लेता हूं equation 1 में हमारा a square is equal to हमारा 7 b square और यहां पड़े equation 2 a square is equal to a 49 c square दो यहां भी a square का value यहां भी a square का value तो दोनों आपस में भी equal हो जाएगा इसका मतलब यह है 7 b square 7 b square is equal to 49 c square 49 c square अब तो इसको काटेंगी student 7 7 7 49 तो यहां पर आपका आगया 7 है ना student तो अब देखो student समझना इस बाग को 7 c square अब यह 7 जब इधर आएगा c square इसकॉर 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 b square by 7 तो b square by 7 जब 7 को इहर भेज देंगी तो c square इसकॉर उड़ आगया आए इसका मतलब कि ध्याइगल है कि c जो b square है 7 से क्या होजा है divisible होड़ा है to here b square is divisible by 7 क्या होड़ा है कि जो b square है वो हमारा 7 से होगया इसकॉर जब b square 7 से हमारा divisible होगया बिधियर धालशो होगा दोस्तों तो आप समझो। यहां से तो हो गहां निकल गया है। कि आपकर अज्री स्कॉर होगिया 7 वह दोस्तों हमारा दीजता है वह प्यास वह समें शद्राऋर बिवाफ कि मारा ऋट है फिर प्रकियल में और मे गश्य हमार भी हमाइब दिश्यव मत हाइब यहां बीजुए आध की माझ हो रहा हम लोग निए पहले ही माना था कि ए और भी जो है उसका 84 मागर यहां पर क्या हो जो से चाहिए बेeln हम शुए आए भी आतर फोवा मन वें तो यहां पर क्या है कि हम पिन ए वहां चुह auf débれ 7 क्या है माड़ा A & B का कॉमेंट फैट्टिया रहा है which is other than one तो क्या है वो जो कि क्या है one से अलग है हम लोगों ने माना था कि सिर्फ one ही हमाड़ा होना चाहिए बट यहां पर one के साथ साथ में seven से भी divisible है है तो दो शेवर किया ससैंसार उस सब्सक्राण से थे Sumheiten यह सब्सक्राण सासनार तो इस में लुगों सब्सक्राइब स्ब्सक्राइब आइए तो जी रूड़ा इतल्स थिशम्नियों सब्सक्राइब इंपनी थिक्छाया रहा है कि इस इस ऑंधाए रूट 7 is an irrational number इसलिए जो रूट 7 है वो irrational number हो जाएगा तो इस्ट्रेंट्स अब जो हम लोग मिलेंगे अपने next theorem में तो जहां कि मैं सब आपका सारा-सारा theorem ऐसे ही बनने वाला है आपको ऐसे ही बनाना है और इसमें कुछ नाया कुछ करामात नहीं करना है बिल्कुल डिट्टो ऐसे ही कहानी है सब की सब में तो आप लोगों से बन जाना चाहिए मैंने रूट 2,3,5,6,7 इतना सारा बना के दे दिया है आगे भी बिल्कुल वैसे ही है तो आगे आप लोग आप सौल करें इसको बनाए आगे कितना भी नंबर आ जाए कोई भी नंबर जो की non-perfect square है non-perfect square उन सब का ऐसे ही बनेगा perfect square का तो rational number हो जागा for example root 4 तो root 4 तो हमारा rational number हो जाएगा root 4 का value होता है 2 तो वो रिशनल नमर हो जाएगा इसलिए नॉर्म पॉर्फेटर स्कॉर जो भी है उसका हमारा यहीं समझाएगा तो इस्ट्रेंड अब जो है इसके बात का वो आप लोग खुद बनाए यहां तक मैंने लास्ट बना के दिखा दिया आप लोगों को तो अब लोग मिलेंगे अ सब्सक्राइब करेंगे तो तक के लिए बावा आए अल्लाहाफिज दौा मेरा रखना